हेलो मेरी क्लास के प्रिय सभी छात्र एवं छात्राओं, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करेंगे प्राथमिक शिक्षक भर्ती समाचार मध्य प्रदेश mp tet varg 3। अगर आपने मध्य प्रदेश में शिक्षक भर्ती परीक्षा varg 3 का एग्जाम दिया है तो इस वीडियो को पूरा देखें। पीईबी समाचार मध्य प्रदेश पीईबी व्यापम। आज की वीडियो में हम बात करेंगे काउंसलिंग को लेकर, ठीक है। पूरी प्रोसेस देखेंगे हम इस वीडियो में, आप सभी वीडियो को पूरा देखें, एपिसोड नंबर 7, ठीक है। अगर आपने मध्य प्रदेश में mp tet varg 3 का एग्जाम दिया है तो वीडियो को पूरा देखें, ठीक है। अगर आप लेटेस्ट अपकमिंग एपिसोड का नोटिफिकेशन पाना चाहते हो तो आप सभी LUCKY SIR के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद घंटी दबा दें, जिससे कि आने वाले एपिसोडों का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, ठीक है। latest news है 21 अगस्त 2022। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो आज का। अब आप सभी बने रहे हमारे साथ। जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख रहे हो, आप सभी देख रहे हो LUCKY SIR भरोसे का प्रतीक, ठीक है। एमपी टेट पास शिक्षक varg 3 को स्कूलों में नियुक्ति कब तक मिलेगी, पढ़िए, ठीक है। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो छात्र mp tet varg 3 exam को क्वालिफाइड कर चुके हैं, अब उनके मन में प्रश्न चल रहा होगा सर नियुक्ति कब मिलेगी, कैसे मिलेगी, क्या प्रोसेस रहेगी। आज की वीडियो में करेंगे हम विस्तार से चर्चा, आप सभी बने रहे हमारे साथ। यहाँ पर आपको यहाँ पे सटीक और ऑथेंटिक जानकारी आपको दी जाएगी LUCKY SIR के द्वारा। आपका भरोसा बनाए रखेंगे हम जब तक है जान, ठीक है। जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख रहे हो, थोड़ा इसको जूम कर दिया है, ठीक है। मध्य प्रदेश शासन के स्कूल शिक्षा विभाग एवं आदिम जाति कल्याण विभाग द्वारा सन 2018 में शिक्षक पात्रता परीक्षा के आयोजन के संबंध में प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड पीईबी को आदेश जारी किए गए थे, ठीक है। यहाँ पे मध्य प्रदेश शासन के स्कूल शिक्षा विभाग एवं आदिम जनजाति कल्याण विभाग द्वारा सन 2018 में पीबी को पात्रता परीक्षा भर्ती की मांग थी मध्य प्रदेश में, तो उस संबंध में पीबी को आदेश जारी किए गए थे कि आप शिक्षक भर्ती परीक्षा varg 3 का एग्जाम कंडक्ट कराएँ। इसके लिए पीबी ने 19 दिसंबर 19 में नोटिफिकेशन निकाला और जनवरी दिसंबर 19 में इसका नोटिफिकेशन निकाला। दिसंबर 19 जनवरी आपका 20 में इसके फार्म भरे, ठीक है। 2021 में कोरोना काल आ गया था, इसकी पात्रता परीक्षा 5 मार्च से लेके 26 मार्च तक चली 2022 में। ध्यानपूर्वक सुने, 5 मार्च से लेके 26 मार्च तक इसकी परीक्षा चली 2022, ठीक है। इसका भी हाल ही में रिजल्ट आ चुका है, 8 अगस्त 2022 को इसका परिणाम घोषित हो चुका है। सन 2022 में पात्रता परीक्षा का परिणाम आ गया है, लेकिन सवाल यह है कि पात्रता परीक्षा पास चयनित शिक्षक varg 3 को स्कूलों में नियुक्ति कब तक मिलेगी, ठीक है। आप सभी बने रहे हमारे साथ, हम आपको एक एक जानकारी देंगे, बस आप टेंशन ना लो, LUCKY SIR के पास आ चुके हो, आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, ठीक है। लोक शिक्षण संचालनालय के कमिश्नर अभय वर्मा के पास इस प्रश्न का कोई उत्तर ही नहीं है। जब यहाँ पे हमारे मीडिया रिपोर्टर ने यहाँ पे इनसे संपर्क साधने की कोशिश की कि यहाँ पे इनसे जानकारी ली जाए कितने पदों पे भर्ती होगी, कब से प्रक्रिया प्रारंभ होगी, तो इस संबंध में कोई उत्तर ही नहीं आओ, इनको कछु जवाब ही नहीं मिलो। लोक शिक्षण संचालनालय के कमिश्नर अभय वर्मा के पास इस प्रश्न का कोई उत्तर नहीं है। मुख्यमंत्री कार्यालय से अनाधिकृत तौर पर सिर्फ इतना ही पता चल रहा है कि अगले एक साल में सभी विभागों में मिलाकर एक लाख भर्ती की जाएगी। हमारे मामा तो घोषणा करने में माहिर है, क्या बात है। सम भारत के सभी राज्य जानने लगे हैं किस राज्य के मुख्यमंत्री को मामा कहा जाता है। शिवराज सिंह चौहान मध्य प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री, ये भी सबको पता चल चुका है किस राज्य के मामा को घोषणा वीर कहा जाता है, तो हमारे शिवराज सिंह चौहान को घोषणा वीर भी कहा जाता है। ठीक है, इन्होंने एक लाख सरकारी नौकरियों की फिर घोषणा कर दी। इससे प्राथमिक शिक्षकों की नियुक्ति भी शामिल है, इसमें प्राथमिक शिक्षकों की नियुक्ति भी शामिल है। पिछली बार खबर आई थी कि लोक शिक्षण संचालनालय द्वारा ग्यारह हजार घोषित रिक्त पदों पर भर्ती प्रक्रिया की तैयारी की जा रही है। हमें पहले सूचना मिली थी कि मध्य प्रदेश में ग्यारह हजार रिक्त पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू की जाएगी, जबकि अगर हम बात करें कितने पद रिक्त हैं, जानकारी तो तुम्हें होनी चाहिए ना। ठीक है, पिछली बार खबर आई थी कि लोक शिक्षण संचालनालय द्वारा ग्यारह हजार घोषित रिक्त पदों पर भर्ती प्रक्रिया की तैयारी की जा रही है, जबकि सत्रह लाख सॉरी एक लाख अठहत्तर हजार, यहाँ पे देख रहे हो डाटा आप सभी, वन लाख एक लाख एक लाख अठहत्तर हजार, एक लाख अठहत्तर हजार आठ सौ उनहत्तर उम्मीदवार परीक्षा में पास करके चयनित हो गए हैं। ठीक है, अब देखते हैं कि हमारी सरकार कब इसकी नियुक्ति देगी। ठीक है, अब देख लेते हैं कि नियुक्ति की प्रोसेस क्या रहेगी मध्य प्रदेश सरकार में। ठीक है, सवाल अच्छा है आपका। तो जैसा कि आप सभी देख रहे हैं, मध्य प्रदेश प्राथमिक शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया, इसको अच्छे से समझ लें आप सभी। ठीक है, सबसे पहले चयनित शिक्षकों के नए सिरे से रजिस्ट्रेशन करना होगा। सबसे पहले जिन छात्रों ने क्वालिफाइड हुए हैं उनका रजिस्ट्रेशन होगा। रजिस्ट्रेशन कैसा होगा? मोबाइल नंबर से होगा, रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ, तीन चीज़ें उसमें आवश्यकता पड़ेंगी। आपका मोबाइल नंबर होना चाहिए, roll number, date of birth, क्योंकि मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजा जाएगा, ओटीपी के माध्यम से आपका रजिस्ट्रेशन होगा। जो परि जो आपने फार्म भरते समय मोबाइल नंबर रजिस्ट्रेशन किया था वही नंबर इसमें आपका शो होगा। तो कृपया करके जिन छात्रों के पास वो सिम नहीं है तो सिम निकलवा लें। ठीक है, आवश्यक सूचना, चयनित शिक्षकों को नए सिरे से रजिस्ट्रेशन करना होगा। सही बात है, रजिस्ट्रेशन हम तुम्हारे करवा दें, जो तो हमारे बाएं हाथ को खेल है।
चयनित शिक्षकों को नए सिरे से रजिस्ट्रेशन करना होगा, निर्धारित ऑफिशियली वेबसाइट पर डॉक्यूमेंट को अपलोड करना होगा आपको। फिर इसके बाद रजिस्ट्रेशन करने के बाद जो आपने डॉक्यूमेंट फार्म भरते समय अपलोड किए थे, इस समय अपलोड करना होगा। जैसे कि आपका टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट, डीएड की मार्कशीट लगेगी, इसमें मूल निवासी आपको अपलोड करना पड़ेगा, ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट भी अपलोड करना पड़ेगा। अगर आप पीएच कैंडिडेट हैं तो पीएच का सर्टिफिकेट भी आपको यहाँ पर अपलोड करना ही होगा, ठीक है, अपलोड करना होगा। एमपी ऑनलाइन के माध्यम से चॉइस फिलिंग की जाएगी। क्या बात है, आपकी चॉइस फिलिंग कैसे होगी? एमपी ऑनलाइन के माध्यम से आपकी चॉइस फिलिंग होगी। डिपार्टमेंट के द्वारा फिर चयन सूची जारी की जाएगी। फिर आपकी चयन सूची जारी की जाएगी कि आपको किस डाइस कोड मिला है, किस स्कूलों में आपको ज्वाइनिंग दी जा रही है, वो चयन सूची मिलेगी, मेरिट लिस्ट, उसमें आपका नाम, रैंक और स्कूल और डाइस कोड मिलेगा उसमें, ठीक है। आपकी चयन सूची जारी हो जाए फिर क्या हुआ है पता होना चाहिए ना, चयन सूची तुम्हारी जारी हो जाए फिर क्या हुआ है। डिपार्टमेंट द्वारा चयन सूची जारी की जाएगी। इसके बाद फिजिकल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, क्या बात है, आपकी चयन सूची जारी हो जाएगी।